नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मान लीजिए आपका पुराना वॉल है और इसमें दोस्तों पहले से चूना पेन हो चुका है या फिर समोसा पेन हो चुका है या फिर व्हाइट सीमेंट, मतलब इस वॉल भैया आपका पुराना हो चुका है पेंट, और आप लोग चाहता है कि इस पुराने पेंट पर हम दोस्तों नया करके इसमें दोबारा पेंट अप्लाई करेंगे, तो इसका प्रोसेस क्या है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए आपका वॉल पर चूना पेन है, क्योंकि दोस्तों बहुत जगह में पहले कभी-कभी लोग चूना पेन का भी यूज करता था और आज भी करता है दोस्तों। तो चूना पेन को दोस्तों क्या करना होगा आपको, मान लीजिए आप इसमें दोबारा इसमें पेंट करेंगे ना, तो चूना पेन को दोस्तों आपको उखाड़ के फेंकना होगा। इसमें दोस्तों जो पतड़ा होता है, पतड़ा से या फिर तार ब्रश की मदद से, मान लीजिए कि आप पूरा चूना नहीं उखाड़ सकते दोस्तों, है ना, आपके पास उतना औजार नहीं है कि आप लोग पूरा चूना को उखाड़ कर फेंक दीजिए। फिर जितना हो सके दोस्तों पतड़ा से या फिर छेनी हथौड़ी से या फिर दोस्तों तार ब्रश से पूरा आपको घिसाई करना होगा। जितना भी दोस्तों कहीं अगर फूला जगह है तो फूला को दोस्तों उखाड़ कर फेंकना होगा, या फिर दोस्तों कहीं जगह पर लूज पार्टिकल है तो उसको भी हटाना पड़ेगा। और चूना पेन को हटाने की बात दोस्तों अगर जगह जगह में रह चुका है, वो स्ट्रांग है तो कोई बात नहीं। मान लीजिए किसी जगह में ज़्यादा उखड़ चुका है उस जगह, इस जगह पर मान लीजिए दोस्तों आपका चूना पेन है और इसको उखड़ने के चक्कर में पूरा उखड़ चुका है, तो उस जगह को भैया आपको करना क्या है दोस्तों, पुट्टी से थोड़ा अप्लाई कर लेना है। पुट्टी अप्लाई करने के बाद दोस्तों, क्योंकि अगर हम लोग दोबारा पेंट करेंगे दोस्तों तो दोबारा पेंट करने से पहले हमें प्राइमर करना जरूरी होता है। प्राइमर हमें करना ही होगा दोस्तों। जब तक हम लोग पुराना पेंट पर प्राइमर नहीं करेंगे तब तक हमें उतना फिनिशिंग नहीं देखने को मिलेगा। और आप मान लीजिए कि इसमें आप लोग पुट्टी करेंगे ना, तो दोस्तों पुट्टी की केस में आपको पूरा उखड़ के फेंकना ही होगा दोस्तों, किसी भी ग्राइंडर मशीन से या फिर कुछ भी से। नहीं तो अगर आप लोग मान लीजिए कि इसमें आप लोग दोबारा पेंट करेंगे या तो दोस्तों प्राइमर अप्लाई करने के बाद दो कोट करेंगे, तो इस चीज का ध्यान रखना दोस्तों, जिस जगह पर आपका लूज पार्टिकल या कहीं जगह पर फूल चुका है उस जगह को दोस्तों घिसाई करके अच्छे से उस पेन को उखड़ कर फेंक दो। और फेंकने के बाद दोस्तों सीधा आपको उस वाल पर दो कोट का प्राइमर करना है दोस्तों, चाहे आप किसी भी कंपनी का दो कोट का प्राइमर करना, लेकिन प्राइमर दोस्तों डैम सीट करना, वाटर प्रूफिंग दोस्तों प्राइमर करना। मान लीजिए ये आपका पुराना वाल है तो पुराना वाल पर दोस्तों जगह जगह में सीलन भी आया होगा और दरारें भी हो चुका होगा, है ना। तो अगर हम लोग इसमें मतलब नया करके पेंट करेंगे तो पेंट खराब होने का चांसेस काफी हद तक होता है दोस्तों। इसलिए अगर दोस्तों आप पुट्टी भी करेंगे ना तो वाटर प्रूफिंग पुट्टी करना, और अगर प्राइमर करेंगे तो दोस्तों पेंट आपको वाटर प्रूफिंग करने का जरूरत नहीं है। अगर पेंट करेंगे तो पेंट की केस में दोस्तों आपको प्राइमर में ही वाटर प्रूफिंग प्राइमर दोस्तों इस पर यूज करना दो कोट, दो कोट यूज करने के बाद दोस्तों आप लोग चाहे तो किसी भी कंपनी का पेंट आप लोग अपनी वॉल पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। ये एक प्रोसेस होता है दोस्तों, क्योंकि हमारे वीडियो पर बहुत ज्यादा कमेंट आ चुका है कि भैया हमारे वॉल पर पहले से चूना लगा हुआ है, अब चूना को हमें क्या उखाड़ कर फेंकना होगा या क्या करना होगा। तो मैं दोस्तों आपको बता दिया कि जिस जगह में आपका मतलब लूज पार्टिकल है या फिर थोड़ा ऊंचा नीचा है उसको सीधे करो, और जगह जगह में दोस्तों अगर उखड़ जाए तो उसमें पहले वाल पुट्टी से रिपेयर करो। रिपेयर करने के बाद उसको वाल को दोस्तों सफेदी करना होगा वॉल प्राइमर से दो कोट करने के बाद सीधे जाके दोस्तों आपको पेंट करना होगा। फिर आपका दोस्तों repaint का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। नहीं तो दोस्तों मान लीजिए आपका वॉल पर पूरा दोस्तों जगह जगह में सीलन भी आया होगा, है ना। और दोस्तों नोना इस तरह से होता है कि हमारा जो ईटा होता है, ईटा में भैया नमक होने के कारण जगह जगह में सीलन भी आ जाता है। अगर इसी सिचुएशन है, सीलन आने का चांसेस है, तो एशियन पेंट का डैम प्रूफ पहले इस्तेमाल करो दोस्तों। इस्तेमाल करने के बाद चाहे तो आप लोग प्राइमर कर सकता है, चाहे तो आप लोग वॉल पुट्टी कर सकता है, फिर जाके आपको पेंट करना होगा ताकि आपका वॉल दोस्तों प्रॉपर तरीका से अच्छा फिनिशिंग मिले। और आप जो पेंट अप्लाई करेंगे ना, उस पेंट का दोस्तों एक ड्यूरेबिलिटी होता है, लाइफ होता है, वो लाइफ आपको प्रॉपर तरीका से मतलब मिल जाएगा जब आप दोस्तों repaint की केस में एक अच्छा प्रोसेस लेकर पेंट अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों repaint से जुड़ी अगर आपके मन में कोई सवाल या डाउट अभी भी घूम रहा है कि भैया इस वीडियो में मुझे उतना जानकारी पूरा नहीं मिला जो मैं चाहता हूं, तो दोस्तों पर्सनली आप लोग कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। आपका हर सवाल का, आपका हर कमेंट का जवाब दोस्तों जरूर देने की कोशिश करेंगे।